गुड मॉर्निंग बच्चों, glow of physics में आप सबका स्वागत है। प्यारे बच्चों, आज की जो हमारी वीडियो बनने वाली है उसका topic है लेंसों पर आधारित अंकित प्रश्न, जो कि आपको परीक्षा में पूछे जाते हैं, numericals based on lenses. तो प्यारे बच्चों, पहला प्रश्न जो है आपके स्क्रीन पे है और आप इस प्रश्न को पढ़िए बच्चों, क्या कह रहा है क्वेश्चन को आप पढ़िए बच्चों और उसके बाद इसको सॉल्व करते हैं। एक लेंस की, एक लेंस की वाई में फोकस दूरी 20 सेंटीमीटर है। तो दिया क्या है बच्चों, वाई में फोकस दूरी को मान लीजिए एफ ए कह लेते हैं। ये दी है बच्चों 20 सेंटीमीटर और क्या दिया है, इसे 1.3 अपवर्तनांक के द्रव में डुबोने पर इसकी फोकस दूरी ज्ञात कीजिए। ठीक है बच्चों, इसे द्रव में डुबो रहे हैं तो जो द्रव का होगा वो निरपेक्ष होगा बच्चों, ए एन डब्ल्यू, पानी का निरपेक्ष अपवर्तनांक दे रखा है बच्चों 1.3। ठीक है, तो द्रव में डुबोने पर उसकी फोकस दूरी कितनी होगी। मान लीजिए मैं उस फोकस दूरी F L, L for liquid लिख देता हूं, ये हमें ज्ञात करनी है बच्चों। तो प्यारे बच्चों, जब आप लेंस को पानी में डुबो देंगे तब क्या होगा बच्चों, पानी के सापेक्ष, पानी के सापेक्ष, पानी के सापेक्ष हमने कांच का अपवर्तनांक, तो ये क्या हो जाएगा बच्चों, पानी के सापेक्ष कांच का अपवर्तनांक बराबर कांच का निरपेक्ष अपवर्तनांक एन ए जी बटे पानी का निरपेक्ष अपवर्तनांक एन ए, ठीक है बच्चों, N A W, N A W या एल जो लिख सकते हैं बच्चों आप, ठीक है, एन ए डब्ल्यू। हमने लिक्विड के लिए क्या लिखा है बच्चों, डब्ल्यू लिखा है। ठीक है बच्चों, ये देखिए बच्चों, यहाँ पर ये एल लिखा है तो यहाँ पर बच्चों आप एल लिखो या डब्ल्यू लिखो, इसको ऐसे भी लिख सकते हैं बच्चों, एन ए जी बटे मैंने लिक्विड लिखा है बच्चों तो एन ए एल। तो बच्चों ये, ये डब्ल्यू को एल लिखा है हमने तो हम इसको एल लिख देंगे बच्चों। और अब जो है बच्चों पहले वाई में फोकस दूरी ज्ञात कर देते हैं बच्चों इसकी। ठीक है बच्चों, वाई में फोकस दूरी का, फोकस दूरी का फॉर्मूला क्या है बच्चों, वैसे वन अपॉन एफ बराबर एन माइनस वन, ठीक है बच्चों, एन माइनस वन एक बटे आर वन माइनस एक बटे आर टू। इसका क्या है बच्चों, इसका फॉर्मूला है। ठीक है बच्चों, अब देखिए बच्चों यहाँ पर देखिए तो एफ ए कितना हो जाएगा बच्चों, एफ ए कितना का वाई में कितना हो जाएगा, वाई का निरपेक्ष अपवर्तनांक आ जाएगा बच्चों। यहाँ पे, यहाँ पे वो जो हमने कांच को रखा वाई में, तो कांच का निरपेक्ष अपवर्तनांक आ जाएगा N A G minus one. ठीक है बच्चों, एक बटे आर वन माइनस एक बटे आर टू यहाँ पर आ जाएगा बच्चों। ठीक है, लेंस की फोकस दूरी कितनी दे रखी है ये देखो बच्चों 20 सेंटीमीटर, तो one upon twenty equal to N A G भी आपको दी है बच्चों। ठीक है बच्चों, नहीं एन ए जी आपको यहाँ पर हाँ दे रखा है बच्चों, एन ए जी आपको दे रखा है एक दशमलव पाँच। ठीक है ना बच्चों। हाँ बच्चों यहाँ पर ये लास्ट में भी दे रखा है बच्चों, ए, लेंस की फोकस दूरी भी दे रखी है, ये मैंने यहाँ पर लिखा नहीं बच्चों, थोड़ा सा मैं इसको लिख देता हूँ। लेंस के कांच का अपवर्तनांक यहाँ पर ये भी दे रखा बच्चों, लेंस के कांच का अपवर्तनांक ये मिस हो गया, सॉरी बच्चों, लेंस के कांच का अपवर्तनांक, अपवर्तनांक बच्चों आपको दे रखा है बच्चों। ठीक है बच्चों, एक दशमलव पाँच, ये देखो बच्चों लास्ट में दे रखा था, ये क्वेश्चन हो गया, वो छूट गया था बच्चों। तो लेंस का क्या दे रखा है, कांच का अपवर्तनांक भी दे रखा है, तो कांच का निरपेक्ष अपवर्तनांक हो जाएगा बच्चों एक दशमलव पाँच। ठीक है बच्चों, तो ये फोकस दूरी दे रखी है, ये दे रखा है एक दशमलव पाँच माइनस वन, एक बटे आर वन, एक बटे आर वन माइनस एक बटे आर टू। ठीक है बच्चों, माना ये इक्वेशन वन हो गया बच्चों। ठीक है बच्चों, इतना हमें, हमें ये दे दिया है। अब जो है जब द्रव में डुबोएँगे बच्चों आप, ठीक है बच्चों, जब आप किसमें डुबोएँगे द्रव में, तो उसकी फोकस दूरी कितनी हो जाएगी, एफ एल लिक्विड के लिए। ठीक है बच्चों, तो यहाँ कितना हो जाएगा N L G minus one. ठीक है बच्चों, ये एक बटे आर वन अपॉन एक बटे आर टू को आपको नहीं छेड़ना बच्चों, ये जब हम दोनों इक्वेशनों को डिवाइड करेंगे तो ये कट जाएगा बच्चों। तो प्यारे बच्चों थोड़ा सा जो है मैं आपको एन एल जी निकाल देता हूँ बच्चों। ठीक है बच्चों, ये देखिए बच्चों यहाँ पर लिखा है फॉर्मूला, मैंने एन एल जी मैंने यहाँ पे लिखा है बच्चों। ठीक है बच्चों, तो मैं यहाँ पर निकाल देता हूँ एन एल जी बराबर एन ए जी बटे एन ए एल, ये दोनों का दे, इसका दे रखा बच्चों एक दशमलव पाँच कांच का अपवर्तनांक और पानी का अपवर्तनांक दे रखा बच्चों आपको एक दशमलव तीन। ठीक है बच्चों, ये आपको दे रखा है बच्चों। तो यहाँ पर आपको सॉल्व नहीं करना है बच्चों, तो वन अपॉन एफ एल बराबर कितना हो जाएगा बच्चों, ये देखो एक दशमलव पाँच, एक दशमलव पाँच बटे एक दशमलव तीन ऋण एक, ये देखिए बच्चों, और एक बटे आर वन माइनस एक बटे आर टू। ठीक है बच्चों, अब इक्वेशन नंबर वन और इक्वेशन नंबर दो को डिवाइड कर देंगे बच्चों। तो इक्वेशन नंबर वन ये है बच्चों और इक्वेशन नंबर टू ये है, इसको डिवाइड कर देंगे। प्यारे बच्चों जब इसको डिवाइड करेंगे तो ये क्या हो जाएगा, ये और ये कट जाएंगे बच्चों। ठीक है, इसको मैं लिखूंगा नहीं, तब क्या हो जाएगा बच्चों, one upon twenty upon one upon, ये देखिए मैं थोड़ा ऊपर करता हूँ, one upon twenty upon one upon F L बराबर कितना हो जाएगा बच्चों, एक दशमलव पाँच में से एक घटाओ तो दशमलव पाँच हो जाएगा। ठीक है बच्चों, और डिवाइडेड बाय कितना हो जाएगा, एक दशमलव पाँच बटे एक दशमलव तीन ऋण एक। ठीक है बच्चों, ये हो जाएगा। ठीक है ना, अब इसको हमें क्या करना है बच्चों, इसको हमें इसको सॉल्व करना है। ठीक है, तो कितना हो जाएगा बच्चों, दशमलव पाँच बटे इन दोनों का एलसीएम ले लिया हमने एक दशमलव तीन। ठीक है बच्चों, जब हम एक दशमलव तीन से भाग देंगे तो इसमें एक दशमलव पाँच आएगा और माइनस ये इसको इससे करेंगे तो एक दशमलव तीन आएगा। अब एक दशमलव पाँच में से एक दशमलव तीन को आपको घटाना है तो पॉइंट टू हो जाएगा। ठीक है बच्चों, है ना बच्चों, तो कितना हो जाएगा, पॉइंट फाइव डिवाइडेड बाय ये पॉइंट टू हो जाएगा, ये वन पॉइंट थ्री हो जाएगा। ठीक है बच्चों, अब कितना हो गया बच्चों, यहाँ देखिए ये बायां पक्ष कितना हो जाएगा, ये एफ एल ऊपर चल जाएगा, F L by twenty equal to ये भी ऊपर चल जाएगा, point five into one point three divided by point two. ठीक है बच्चों, अब मैं एफ एल इसका निकाल देता हूँ। अब मैं क्या निकाल देता हूँ, एफ एल पानी में फोकस दूरी एफ एल बराबर क्या हो जाएगा, point five into one point three into twenty ऊपर चला जाएगा डिवाइडेड बाय पॉइंट टू। ठीक है, ठीक है बच्चों, अब इसको आपको सॉल्व करना है। तो ये कितना हो जाएगा बच्चों, ये देखिए बच्चों कितना, ये पॉइंट इसका ये पॉइंट कट गया, five into one point three into twenty divided by two. ठीक है, टू से ये कट गया है बच्चों, टेन हो गया। ठीक है, और ये कितना हो जाएगा बच्चों, यहाँ पर देखिए बच्चों ये कितना हो जाएगा, देखिए F L, F L equal to ये सिक्स पॉइंट फाइव हो जाएगा इंटू टेन हो जाएगा और यहाँ पर जो है फोकस दूरी कितना आ जाएगी, पैंसठ सेंटीमीटर, और ये आपका आंसर हो जाएगा बच्चों। तो बच्चों अब आपको दूसरे क्वेश्चन की ओर लिए चलते हैं। तो बच्चों दूसरा क्वेश्चन आप पढ़ेंगे। एक पच्चीस सेंटीमीटर, एक पच्चीस सेंटीमीटर फोकस दूरी का एक उत्तल लेंस 20 सेंटीमीटर फोकस दूरी के अवतल लेंस के संपर्क में रखा जाता है। इस संयोजन की क्षमता तथा पहले तो ज्ञात करना है, इस संयोजन की क्षमता और प्रकृति ज्ञात करो। अब इस संयोजन को, इस संयोजन को एक दशमलव छह अपवर्तनांक वाले द्रव में रखे जाने पर फोकस दूरी तथा प्रकृति ज्ञात करनी है। क्या प्रभाव पड़ेगा प्रकृति पे, लेंस के पदार्थों का अपवर्तनांक भी आपको दिया है बच्चों। तो प्यारे बच्चों क्या क्या दिया है बच्चों आपको, क्या क्या दिया है बच्चों आपको, एफ वन, एफ वन ये देखिए 25 सेंटीमीटर फोकस दूरी का उत्तल लेंस, तो उत्तल लेंस की फोकस दूरी धनात्मक 25 सेंटीमीटर दे रखी है। एफ टू माना अवतल लेंस है, अवतल लेंस की क्या दी है बच्चों, फोकस दूरी का लेंस 20 सेंटीमीटर फोकस अवतल लेंस, इसकी 20 देर अवतल की माइनस होती है बच्चों, तो माइनस बीस सेंटीमीटर हो जाएगी। माना संयोजन की जो फोकस दूरी है बच्चों वो क्या है बच्चों, एफ है, ठीक है, ये संयोजन की फोकस दूरी है। तो फॉर्मूला होता है बच्चों वन अपॉन एफ बराबर होता है one upon F one plus one upon F two, ठीक है बच्चों। अब मान रख दो तो एक बट्टे पच्चीस प्लस माइनस एक बट्टे बीस, तो ये कितना हो जाएगा बच्चों, एक बटे पच्चीस ऋण एक बटे बीस, ठीक है बच्चों। पहले हमें ये ज्ञात करना है, थोड़ा ध्यान देंगे बच्चों। तो one upon F equal to दोनों का एलसीएम कितना आ गया बच्चों, दोनों का एलसीएम कितना आ गया, सौ आ गया। पच्चीस से डिवाइडेड करेंगे फोर माइनस फाइव, तो that is minus one upon hundred, ठीक है। उल्टा कर दो तो एफ कितना आ गया बच्चों, माइनस हंड्रेड सेंटीमीटर। तो बच्चों माइनस आया है यहाँ पर आपका, ये क्या आया बच्चों, माइनस आया है, ठीक है। तो ये कैसा लेंस है बच्चों, ये कैसा लेंस है बच्चों, अवतल, अवतल लेंस है बच्चों ये। अब इसकी क्या ज्ञात करनी बच्चों, ये देखिए, ये देखिए बच्चों, ये लिखा है संयोजन की क्षमता तथा प्रकृति ज्ञात को, तो क्षमता और प्रकृति, प्रकृति तो अवतल हो गया बच्चों। अब हमने क्षमता निकालनी है तो P बराबर होता है बच्चों वन अपॉन एफ मीटर में, ठीक है बच्चों। तो 100 सेंटीमीटर को मीटर में बदलेंगे तो बराबर कितना हो जाएगा बच्चों, एक मीटर हो जाएगा, 100 का भाग दे दिया तो कितना हो जाएगा, एक बटे ऋण एक, that is minus one, minus one dioptre हो जाएगा। और माइनस किसका होता है बच्चों, अवतल लेंस का होता है बच्चों। अब इसके बाद कर क्या रहे हैं बच्चों, अब आपको क्या दिया है यहाँ देखिए बच्चों, इस संयोजन को एक दशमलव छह अपवर्तनांक वाले द्रव में डाल रहे हैं तो क्या हो जाएगा बच्चों, एन ए एल, एल माने लिक्विड, मैंने पानी की जो एल लिख दिया है, ये दिया है बच्चों आपको एक दशमलव छह। अब ये देखो लेंसों के पदार्थों का अपवर्तनांक कितना है, एक दशमलव पाँच, तो एन ए जी आपको दिया है एक दशमलव पाँच, ठीक है बच्चों। अब जब द्रव में हम जो है लेंस को डुबोएंगे बच्चों तो पानी के सापेक्ष कांच का अपवर्तनांक आ जाएगा बच्चों। अब हमने निकालना बच्चों एन एल जी, ठीक है बच्चों, एन एल जी मतलब पानी के सापेक्ष कांच का अपवर्तनांक, ठीक है बच्चों। ये होता है कांच का निरपेक्ष अपवर्तनांक बटे पानी का निरपेक्ष, तो पानी को मैंने लिक्विड एल लिखा है बच्चों, तो कितना हो जाएगा बच्चों, एन ए जी कितना दे रखा है एक दशमलव पाँच और एन ए एल दे रखा है बच्चों एक दशमलव तीन, ये आपको दे रखा है बच्चों, ठीक है बच्चों। अब आपको फिर वही दोनों की फोकस दूरी, यहाँ देखिए बच्चों, यहाँ पर ये देखो बच्चों, ये हवा में फोकस दूरी आ गई है, कितने सेंटीमीटर आई है, सौ सेंटीमीटर। हवा में फोकस दूरी कितनी आई है बच्चों, हवा में फोकस दूरी कितनी आई है बच्चों, एफ ए, हवा में फोकस दूरी आई है क्योंकि दोनों का संयोजन कर रखा है सौ सेंटीमीटर, ये हवा में फोकस दूरी आई है बच्चों ये, ठीक है। और हमने किस में निकालनी है बच्चों, हमने पानी में निकालनी है, पानी के लिए एफ एल लिख देंगे बच्चों आप। अब देखिए थोड़ा ध्यान देंगे तो यहाँ पर एफ ए बटे एफ एल या एफ एल बटे एफ ए, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन होते हैं बच्चों ये एफ ए। तो कितना हो जाएगा बच्चों, फॉर्मूला क्या हो जाएगा, मैं यहाँ पर लिख दूं बच्चों फॉर्मूला। ये देखो बच्चों, जो फोकस दूरी का फॉर्मूला होता है वन अपॉन एफ बराबर क्या होता है, एन माइनस वन एक बटे आर वन माइनस एक बटे आर टू। इसको ऐसा ही रखना है बच्चों, ये ये कट जाएगा। तो बताओ बच्चों लिक्विड के लिए क्या हो जाएगा, लिक्विड के लिए क्या हो जाएगा, एन, यहाँ पर लिक्विड में क्या हो जाएगा बच्चों, N L G, N L, हाँ ये लिक्विड के N A, N A G, ठीक है, एन ए जी ये लिखा है, एन ए जी बटे एन ए एल, ठीक है, बटे N A L minus one, ये देखिए बच्चों, ठीक है। लिक्विड के क्या होगा, एन एल जी होगा, इसका मान ये है बच्चों माइनस वन, एक बटे आर वन माइनस एक बटे आर टू, ठीक है बच्चों, इसको ऐसे ही लिखेंगे, डिवाइडेड बाय इसके लिए कितना हो जाएगा, हवा के, के लिए क्या हो जाएगा बच्चों, एन कांच कहाँ रखा है बच्चों, लेंस, लेंस कहाँ रखा है बच्चों, कांच में रखा है बच्चों, ठीक है बच्चों, कांच में रखा है तो कितना हो जाएगा बच्चों, ये कांच में रखा है बच्चों तो कितना N A G minus one और एक बटे आर वन, एक बटे आर वन माइनस एक बटे आर टू यहाँ पे हो जाएगा बच्चों। अब हमने इसको सॉल्व, तो बच्चों इसको सॉल्व करना है तो सीधे सीधे ये इससे कट रहा है बच्चों। तो बच्चों F L, F L, F L बटे एफ ए कितना दिया है बच्चों, एफ ए कितना ऋण सौ दिया है, ऋण सौ बराबर, ठीक है बच्चों। यहाँ देखिए बच्चों इसको हम, इसको हम क्या कर देंगे बच्चों, सॉल्व कर देंगे बच्चों, ठीक है बच्चों। तो इसको सॉल्व कर देंगे बच्चों, तो ये कितना दिया है, एक दशमलव एक दशमलव पाँच बटे एक दशमलव तीन minus one minus one divided by कांच का अपवर्तनांक कितना दिया है बच्चों, एक दशमलव पाँच ऋण एक। इसको अब, अब हम क्या करेंगे, सॉल्व करेंगे बच्चों, ठीक है बच्चों। तो ये कैसे सॉल्व हो जाएगा, इसका एलसीएम आ गया एक दशमलव तीन, ये हो जाएगा एक दशमलव पाँच माइनस एक दशमलव तीन डिवाइडेड बाय ये हो जाएगा एक दशमलव पाँच में से एक घटाएंगे तो दशमलव पाँच हो जाएगा बच्चों। अब ये कितना हो जाएगा, एक दशमलव पाँच में से एक दशमलव दो घट तीन घटाएंगे दशमलव दो बटे एक दशमलव तीन डिवाइडेड बाय दशमलव पाँच, ठीक है बच्चों। ये पाँच कहाँ चला जाएगा बच्चों, ये पाँच कहाँ चला जाएगा, देखिए बच्चों ये पाँच कहाँ चला जाएगा, ऊपर चला जाएगा। अब देखिए एफ एल बटे माइनस हंड्रेड बराबर point two into point five divided by one point three, ठीक है बच्चों। अब मैं एफ एल निकालूंगा, ये एफ एल निकालूंगा तो कितना हो जाएगा बच्चों, एफ एल बराबर क्या हो जाएगा बच्चों, ये बटे में चल जाएगा दशमलव दो गुणाएंगे दशमलव पाँच गुणाएंगे सौ डिवाइडेड बाय वन पॉइंट थ्री, ठीक है बच्चों। अब इसको आपने क्या करना है बच्चों, सॉल्व करना है बच्चों इसको।
प्यारे बच्चों थोड़ा सा एक मिस्टेक हो गई बच्चों, यहाँ पे थोड़ा ध्यान देंगे बच्चों, ये हो जाती है बच्चों मिस्टेक। यहाँ पर बच्चों जो है, यहाँ पर क्या दिया है, द्रव का अपवर्तनांक कितना कितना दिया है बच्चों, ये देखिए द्रव का अपवर्तनांक कितना दिया बच्चों 1.6, और मैंने क्या लिख दिया 1.3 लिख दिया बच्चों, ठीक है बच्चों। तो यहाँ पर जो है थोड़ा सा यहाँ पर ये गड़बड़ हो गया बच्चों, यहाँ पर देखिए ध्यान देंगे आप लोग, ये देखिए बच्चों ये कितना दिया था बच्चों 1.6 दिया था, ठीक है बच्चों। तो यहाँ पर कितना होना बच्चों 1.3 की जगह पर क्या होना बच्चों 1.6 होना, थोड़ा ध्यान देंगे बच्चों आप, है ना। यहाँ पर अब यहाँ पर पूरा क्वेश्चन बिल्कुल सही है, और यहाँ पर जो है कि बच्चों 1.3 की जो 1.6 हो गया, ठीक है बच्चों। तो यहाँ पर भी 1 पॉइंट कितना हो जाएगा बच्चों 6 हो जाएगा, ठीक है। तो 1 पॉइंट और डिवाइडेड बाई कितना हो जाएगा 1.5 के जो ये इसके जो 1 पॉइंट क्या हो जाएगा 6 हो जाएगा, ठीक है। आप उसी के आधार पर भी कर सकते थे। और जब बच्चों जो है आप 1.5 में 1.6 को माइनस करेंगे तो कितना आ जाएगा माइनस वन आ जाएगा, ठीक है बच्चों। ये कितना आ जाएगा माइनस वन, और ये कितना आ जाएगा 1.6, ठीक है बच्चों, है ना बच्चों। और ये 0.5 ठीक है बच्चों, ठीक है। अब यहाँ पर कितना लिखेंगे बच्चों, ये देखिए यहाँ देखिए बच्चों, यहाँ पर, यहाँ पर आप क्या लिख देंगे point minus point one into point five by one point six, ठीक है बच्चों। ये कितना है बच्चों, ये माइनस है, ये देखिए ये यहाँ पे माइनस है तो माइनस हंड्रेड उधर चले गया, और बच्चों ये कितना है बच्चों माइनस वन है, और ये बटे में कितना है 1.6 है बच्चों, ठीक है, जो दे रखा था बच्चों, थोड़ा सा आप इसमें सुधार कर देंगे बच्चों। तो माइनस माइनस का तो प्लस हो गया और ये फाइव हो गया है, ठीक है बच्चों। यहाँ पर आपको कितना हो जाएगा ये point five into one point six, ठीक है ना। ये देखिए बच्चों यहाँ पर point five into point one, ठीक है। अब इसको बच्चों आपको सॉल्व कर देना है यहाँ पे। प्यारे बच्चों थोड़ा सा मिस्टेक हो गई और माफ़ी चाहता हूँ बच्चों। यहाँ पर बच्चों यहाँ से जो है बच्चों वन अपॉन, ये देखिए बच्चों हमने यहाँ पर थोड़ा सा मिस्टेक होगी बच्चों थोड़ा सा, और ये वन अपॉन एफ ए का फॉर्मूला होता है बच्चों, ये देखिए है ना बच्चों, और हमने यहाँ पर डायरेक्ट क्या कर दिया एफ ए लिख दिया बच्चों। तो प्यारे बच्चों माफ़ी चाहता हूँ, यहाँ से मैं आपको इस क्वेश्चन को यहाँ से दोबारा बताना चाहूँगा बच्चों, तो आप यहाँ से तो इसको दोबारा देखेंगे बच्चों। तो यहाँ पर कहाँ पर मिस्टेक हुई बच्चों, कभी कभी बच्चों क्वेश्चन करने में मिस्टेक हो जाती है, आपको भी इसी प्रकार से प्रैक्टिस करनी है बच्चों। तो प्यारे बच्चों ये फॉर्मूला देखिए बच्चों, यहाँ पर जो है फॉर्मूला लगा रहा हूँ बच्चों। देखिए one upon F, one upon F बराबर होता है बच्चों एन माइनस वन एक बटे आर वन माइनस एक बटे आर टू। ठीक है बच्चों, ये देखिए जब मैं इसको एफ ए लिखूंगा बच्चों, ये देखिए तो कितना हो जाएगा, यहीं पर मिस्टेक हुई थी बच्चों, तो ये कितना हो जाएगा बच्चों, ये हवा में कांच की फोकस दूरी, तो कितना हो जाएगा एन ए जी। ठीक है बच्चों, कितनी हो जाएगी N A G minus one और एक बटे आर वन माइनस एक बटे आर टू हो जाएगा बच्चों। ये देखिए, और यदि जो है बच्चों यहाँ पर मैं one upon one upon F L लिखूंगा तो बच्चों कितना हो जाएगा, वन अपॉन एफ एल कितना हो जाएगा बच्चों, ये देखिए बच्चों वन अपॉन एफ एल कितना हो जाएगा, पानी का अपवर्तनांक, यहाँ पर जो है पानी में डाल दिया कांच को, तो पानी के सापेक्ष कांच का अपवर्तनांक माइनस वन। ठीक है बच्चों, एक बटे आर वन माइनस एक बटे आर टू। ठीक है बच्चों, ये देखिए ये इक्वेशन नंबर वन है और ये इक्वेशन नंबर टू है बच्चों। ठीक है बच्चों, अब बच्चों हमने इसको क्या करना है, डिवाइड करना है। इसको हमने क्या करना है, डिवाइड करना है। तो बच्चों क्या हो जाएगा, one upon one upon F A, यहीं पर मिस्टेक हुई थी, बटे one upon F L equal to कितना हो जाएगा बच्चों, ये दोनों आपस में कट जाएंगे, ये और ये कट जाएंगे, तो कितना हो जाएगा बच्चों, N A G minus one divided by N L G minus one, इतना इसका फॉर्मूला हो जाएगा बच्चों। ये दोनों आपस में कट जाएंगे बच्चों। अब देखिए बच्चों, अब क्या हो जाएगा, ये एफ एल ऊपर चल जाएगा, एफ एल, ये एफ एल ऊपर चल जाएगा, एफ ए नीचे चला जाएगा। ठीक है बच्चों, एफ ए बराबर एन ए जी। ठीक है बच्चों, तो एन ए जी आपको दे रखा बच्चों, एन ए जी, ये देखिए बच्चों एन ए जी कितना दे रखा है बच्चों, एन ए जी कितना दे रखा है, वन पॉइंट फाइव। ठीक है बच्चों, तो क्या हो जाएगा, one point five minus one divided by N L G, N L G ये है बच्चों, एन एल जी कितना है, एक दशमलव पाँच बटे एक दशमलव छः है बच्चों। ठीक है, एक दशमलव पाँच बटे एक दशमलव छः, तो एक दशमलव पाँच बटे एक दशमलव छः माइनस वन। ठीक है बच्चों, इस प्रकार से। ठीक है, ये देखिए, और हवा में फोकस दूरी दे रखी है बच्चों, एफ एल बटे हवा में फोकस दूरी हमने ज्ञात की है बच्चों। ये देखिए कितनी ज्ञात की है बच्चों, सौ सेंटीमीटर माइनस सौ सेंटीमीटर, तो माइनस सौ बराबर ये पॉइंट फाइव हो जाएगा बच्चों। ठीक है ना, ये पॉइंट फाइव हो जाएगा। अब इन दोनों का एलसीएम हम लेंगे वन पॉइंट सिक्स, तो one point five minus one point six.
ठीक है बच्चों, अब कितना हो जाएगा ये, ये हो जाएगा पॉइंट फाइव डिवाइडेड बाई ये हो जाएगा माइनस पॉइंट वन और डिवाइडेड बाई वन पॉइंट सिक्स। ठीक है, अब वन पॉइंट ये एफ एल बटी कितना है, माइनस हंड्रेड है बच्चों, तो ये कितना हो जाएगा point five into one point six divided by minus point one. ठीक है, इतना ये आ जाएगा। अब मैं एफ एल निकालूंगा, एफ एल निकालूंगा बच्चों। हाँ बच्चों, एफ एल निकालूंगा तो निकालो बच्चों, एफ एल निकालूंगा तो क्या हो जाएगा बच्चों, ये मल्टीप्लाई हो जाएगा point five into one point six, ठीक है, इंटू हंड्रेड डिवाइडेड बाई कितना हो जाएगा बच्चों, यहाँ देखो ये माइनस माइनस हंड्रेड, ठीक है बच्चों, क्या है माइनस हंड्रेड है और minus point one, minus minus का प्लस हो जाएगा बच्चों। अब यहाँ पर एफ एल कितना हो जाएगा बच्चों, ये देखो ये वन पॉइंट सिक्स को इससे हम मल्टीप्लाई करते हैं, इसका पॉइंट इससे पॉइंट से हट गया, ठीक है, five into one point six into hundred हो जाएगा बच्चों, माइनस माइनस का प्लस, ये पॉइंट इससे कैंसिल हो गया बच्चों। ठीक है, तो कितना हो जाएगा बच्चों एफ एल, एफ एल कितना हो जाएगा, ये एट हो जाएगा, एट इंटू हंड्रेड। ठीक है, तो एफ एल बराबर कितना हो जाएगा आठ सौ सेंटीमीटर। ठीक है बच्चों, और क्या है ये, क्या बन जाएगा, ये प्लस आया है, प्लस आया है तो क्या बन जाएगा बच्चों, ये उत्तल लेंस बन जाएगा बच्चों। ठीक है बच्चों, तो सॉरी बच्चों बीच में थोड़ा सा मिस्टेक हो गई थी बच्चों, और इस प्रकार से जो है आपने निकालना है बच्चों। अब मैं आपको अगले क्वेश्चन की ओर लिए चलता हूं बच्चों। तो बच्चों अगला क्वेश्चन है, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन मैं आपको करा रहा हूं। एक द्विउत्तल लेंस की वक्रता त्रिज्याएं दस सेंटीमीटर और बीस सेंटीमीटर हैं। तो प्यारे बच्चों इस प्रकार से देखिए, ये द्विउत्तल लेंस है बच्चों। ठीक है बच्चों, ये देखिए इस प्रकार से ये द्वितल लेंस है। तो ये पहला पोल हो जाएगा, ये दूसरा पोल हो जाएगा। तो इसकी वक्रता त्रिज्या, इसकी पहली वक्रता त्रिज्या इधर को जाएगी बच्चों आर वन, ये प्लस होगी, और दूसरी वक्रता त्रिज्या इधर को आएगी तो वो क्या होगी, माइनस होगी बच्चों। ठीक है बच्चों, तो दिया क्या है, एक द्वितल लेंस की वक्रता त्रिज्याएं दस और बीस हैं, तो आर वन, आर वन बराबर प्लस टेन सेंटीमीटर और आर टू बराबर ऋण बीस सेंटीमीटर। सबसे पहले आपको ये ध्यान देना है, इसे एक दशमलव सात छह अपवर्तनांक वाले द्रव में डुबोने पर, ठीक है, द्रव में इसको क्या कर रहे हैं बच्चों, डुबो रहे हैं। किसको डुबो रहे हैं बच्चों, किसको डुबो रहे हैं, आर वन आर टू आपको पता हो गया। और यहाँ पर, अ, कांच का अपवर्तनांक भी आपको दिया होगा बच्चों, ठीक है ना, कांच का अपवर्तनांक भी आपको इसमें दिया होगा बच्चों।
तो बच्चों और क्या दिया है बच्चों, इससे एक दशमलव सात छः अपवर्तनांक वाले द्रव में डुबोने पर इसकी फोकस दूरी ज्ञात कीजिए। कांच का अपवर्तनांक एक दशमलव छः है, ठीक है बच्चों। तो जो कांच का अपवर्तनांक होगा वो कांच का निरपेक्ष अपवर्तनांक एन ए जी बराबर दे रखा बच्चों एक दशमलव छः, ठीक है। अब सबसे ये आपके पास one point one point seven six, ये क्या है बच्चों, इससे इतने अपवर्तनांक वाले द्रव में, ठीक है, ये द्रव का अपवर्तनांक है। द्रव का अपवर्तनांक कितना है बच्चों, एन ए एल, ठीक है बच्चों। मैंने पानी को क्या लिख, लिक्विड है वो पानी तो है नहीं, द्रव है तो लिक्विड लिख दिया। ये है वन पॉइंट सेवन सिक्स, ठीक है बच्चों। अब जो है आप उसको कहाँ डुबो रहे हैं बच्चों, द्रव में डुबो रहे हैं, तो क्या हो जाएगा, क्या हो जाएगा, पानी के सापेक्ष कांच का अपवर्तनांक बराबर कांच का निरपेक्ष अपवर्तनांक एन ए जी और बटे पानी का निरपेक्ष अपवर्तनांक एन ए एल, ठीक है। और ये कितना हो जाएगा, कांच का कितना है बच्चों, one point six divided by one point seven six, ठीक है बच्चों। ये हमने यहाँ पे ज्ञात कर दिया बच्चों। और ये इसकी वैल्यू जब हम निकालते हैं तो ये आता है बच्चों पॉइंट नाइन, पॉइंट नाइन आ गया बच्चों। अब हमने फोकस दूरी निकालनी है, ठीक है, द्रव में फोकस दूरी क्या निकालनी है बच्चों, अब द्रव में फोकस दूरी निकालनी है तो क्या हो जाएगा, वन अपॉन एफ एल बराबर एन एल जी पानी के सापेक्ष कांच का अपवर्तनांक माइनस वन और एक बटे आर वन माइनस एक बटे आर टू, ठीक है बच्चों, ये हो जाएगा। अब one upon F L, one upon F L बराबर ये पॉइंट नाइन है, पॉइंट नाइन माइनस वन, ठीक है बच्चों। और ये आपको एक बटे आर वन दे रखा है बच्चों, आर वन कितना दिया बच्चों, दस सेंटीमीटर, एक बटे दस माइनस माइनस एक बटे बीस, ठीक है बच्चों, ये आपको दिया है बच्चों। अब कितना हो जाएगा वन अपॉन, ये देखिए बच्चों बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, वन अपॉन एफ एल बराबर ये पॉइंट नाइन में से आपने क्या माइनस कर देना है बच्चों, point nine, point nine, point nine minus one, ये कर लेंगे अभी। और एक बटे दस और एक बटे बीस, माइनस माइनस का क्या हो जाएगा, प्लस हो जाएगा, तो एलसीएम कितना आएगा बीस, ये हो जाएगा टू, ठीक है बच्चों, और प्लस कितना हो जाएगा वन, ठीक है बच्चों। तो कितना आ गया है बच्चों, अब कितना आ गया वन अपॉन एफ एल बराबर कितना आ गया बच्चों, पॉइंट नाइन माइनस वन into three by twenty, ठीक है, थ्री बाई ट्वेंटी इतना हो जाएगा। अब देखिए बच्चों, यहाँ पर देखिए पॉइंट नाइन में से क्या, क्या माइनस करना है बच्चों, वन माइनस करना है, तो वन नाइन तो कितना हो जाएगा माइनस, ये माइनस वन हो जाएगा, ठीक है बच्चों। तो यहाँ पर देखिए बच्चों कितना हो गया, आप देखिए वन अपॉन एफ एल बराबर minus point one into three by twenty, ठीक है। एफ एल निकालेंगे बच्चों तो उल्टा हो जाएगा, एफ एल बराबर कितना हो जाएगा minus twenty divided by point one into three, ठीक है बच्चों। अब इस पॉइंट को वन बना दो, इसको दस से गुणा कर दो, two hundred by three, two hundred by three, और इसकी जो वैल्यू आती है बच्चों वो आती है sixty six point seven, sixty six point seven centimetre. तो प्यारे बच्चों इस क्वेश्चन को इस प्रकार से आप हल करेंगे बच्चों। अब बच्चों जो है दूसरी वीडियो जो बनने वाली है उसमें जो है आपको तीन क्वेश्चन और बता दिए जाएंगे। तो प्यारे बच्चों चैनल पर बने रहने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद, आभार।